अब bank checkbook की जरुरत नहीं होगी, क्यूंकि check card कर भुक्तान करने की आपको नौबत ही नहीं आएगी नहीं जरुरी होगी bank की passbook, कि आपको पैसे का हिसाब किताब रखने में सुविधा होगी, वैसी नौबत ही नहीं आएगी अगर मैं आपको कहूँ कि अब बैंक ही नहीं रहेंगे जिसको आप बैंक समझते हैं तो आपको हैरानी होगी डर भी लगेगा कलपना कीजिए बैंकिंग सर्विस के समारांतर एक नई विवस्था आ जाए जिसमें ना तो वकील की जरुरत ना ही अकाउंटेंट की ना बैंकर्स की ना इमिग्रेशन अधिकारियों की ना ही सरकारी अधिकारियों की और देश में ट्रांजेक्शन जारी रहे ची ये वर्चुल करंसी का खेल है और दुबाई इस टेक्लोजी से जोड़ चुका है और 2020 तक उसके पूरी ट्रांजेक्शन वर्चुल यानी ब्लॉक्चेन टेक्लोजी पर ही आटिके की डिस्टिल पासपोर्ट के जरीए दुबाई इंट्रनेशनल एरपोर्ट पर ब्लॉक्चेन सेक्योर्टी मिलेगी तमाम रियल स्टेट या समपत्ति से जोड़े ट्रांजेक्शन ब्लॉक्चेन के जरीए होंगे किराई से लेकर टेलिकॉम बिल तक आप ब्लॉक्चेन के जरीए जमा कर पाएंगे और अक्टूबर में तो दुबई ने अपने नागरिकों के लिए क्रिप्टो करेंसी जारी की जो ही कैश यानि डिस्टल कैश है क्रिप्टो करेंसी का मतलब है ट्रांजेक्शन के लिए कोई मिडल में नहीं चाहिए माइक्रोसोफ्ट, IBS, Cisco और क्रिप्ट को सरीखे 46 कंपनिया ब्लॉक्चेन टेक्नलोजी से जुड़ चुकी है और अब असल सवाल है कि आखिर इसकी जुर्रत दुबई को ही क्यों पड़ी और क्या भारत भी आने वाले वक्त में इसी रास्ते पर जाने की तैयारी कर रहा है दुबई का कहना है उसने तक्रीबन एक करोड दस्ता वेजों को ब्लॉक्चेन टेक्नलोजी में डाल दिया है जिससे दुबई ने धाई करोड लोगों के काम के घंटे बचा लिये और डेर्ड मिलियन डॉलर टेक्स भी बचा लिया और दुबई के डिरेक्टर जनरल डॉक्टर आईसा बेन विशर के मताबिक उनका मीशन है दुबई दुनिया में सबसे अलग हो एक लिहास से हैपियस सिटी ओफ अर्थ हो जहां कोई कागजी काम ना हो तो फिर फ्रॉड भी ना हो और दुबई का टारगेट 2020 का है और भारत भी के 2020 तक इस दिशा में बड़े पैमाने पर बढ़ना चाता है ब्लॉक्चेन का मतलब साफ है ना ही रहेगी बैंक ना ही रहेंगे बैंकर ना ही रहेंगे मिडल मैन जो आपको ट्रांजेक्शन में मदद करते हैं यानी एक ऐसी वर्चुल वैवस्ता जिसमें बागदोर होगी सरकार के हाथ में वही रखेगी आपके पाए पैसे का हिसाब बैंकर गायब यानी रोजगा गायब तो आखरी सवाल यही है क्या ये भारत जैसे लोक्तांत्रिक देश में संबव है या फिर भारत भी इसकी तैयारी कर रहा है और आने वाले वक्त में कोई मिडल मेनेजमेंट जॉब रहेगी नहीं यह सिर्फ एक सवाल है पर इसकी गंबीरता इससे भी समझी जा सकती है अगर भारत में आसमानता चरम पर है हलातों ने 1921 वाले इस्थिती को पकड़ लिया है तो फिर कई थियोरिया है मसलन असमानता बढ़ेगी तो समाज में असंतोष बढ़ेगा असंतोष करपसन से लेकर लूट पार्ट की इस्थिती भी बनाएगा और पैसो वालों को राहत के लिए ब्लॉक्चेन टेकलोजी फिट बैठती है और आखरी थियोरी यही है जब ब्लॉक्चेन ट्रांजेक्शन शुरू हो जाएगा तो फिर किसी तरह का कोई फ्रॉड होगा भी नहीं पर सवाल तो यह है भारत जैसे सवासो करोड के देश में ब्लॉक्चेन टेकलोजी का मतलब करोड लोगों को बिरुजगार करना भी होगा तो क्या भारत इस दिशा में बढ़ेगा हो सकता है क्योंकि जस रास्ते मोधी सरकार निकली है उसमें हर पैसे पर निका सरकार रखना चाहती है डिस्टल भारत बनाना चाहती है फ्रॉड से भारत परशान है तो ऐसे में रास्ता यही बस्ता है जिसे दुनिया अपना रही है